नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। आज मेरे सामने एक सुंदर सी रियल फीमेल हथेली आ रखी है विवेचना के लिए, और इस हथेली का जो भाग्य स्थान है, जिसको हम कर्म का क्षेत्र भी कहते हैं और जिसको हम शनि का क्षेत्र भी कहते हैं। और शनि हमेशा हमें बताता है कि जिस प्रकार का हम कर्म करेंगे उसी प्रकार से हमारे भाग्य का निर्माण होगा। अगर हम केवल नींद में सपने देखेंगे और हमारे योग कितने भी प्रबल हों, लेकिन अगर हम उस तरफ कर्म नहीं करेंगे तो हमारे जीवन में हमारा भाग्य उदय नहीं होगा। दूसरी बात, हथेली ये भी बताती है कि जिस समय व्यक्ति ने जन्म लिया होगा उस समय बहुत अच्छी ऊर्जा संचरण कर रही थी और इनके जीवन का जो बुढ़ापा काल है, खास करके जीवन काल के सत्तावनवें वर्ष से इनके बहुत भाग्यशाली योग बन रहे हैं, बहुत ज़्यादा। अभी अगर मैं कहूं तो ढाई वर्ष के बाद इनको बहुत अच्छी स्थिति में आने की ओर जो है उजागर कर रहा है इनकी हथेली। और हस्तरेखा विज्ञान एक श्लोक कहता है, एक प्रमाण देता है, जनने प्रबलो यस्य राजयोगो भवेद्यदि करे वा चरणों वश्यम राजचिह्नम प्रजायते। जिनके समय, जिनके जन्म समय पर प्रबल राजयोग होता है, उनके हाथ या पांव में पद्म आदि राज चिन्ह अवश्य होते हैं और ये लोग लाखों में एक होते हैं। इनकी हथेली के भाग्य स्थान पर अगर आप ध्यान से देखेंगे इस प्रकार से और धीरे से बन रहा है, ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से है, इस प्रकार से ये रेखा आके इस प्रकार से बना रही है और इस प्रकार से ये रेखा जा रही है और धीरे धीरे प्रबल रूप लेता हुआ दिखाई दे रहा है एक पद्म का राज चिन्ह, ठीक है ना। और प्रमाणिक है, जनने प्रबलो यस्य राजयोगो भवेदिति करे वा चरणों वश्यम राजचिह्नम प्रजायते। सामुद्रिक विज्ञान इसका प्रमाण दे रहा है। लेकिन अभी अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये फलित अवस्था में नहीं आया है। कब आएगा? कम से कम इसको तीन वर्ष लगेंगे। ठीक तीसरे वर्ष से, आज से तीसरे वर्ष से ये अपने फलित अवस्था में आ जाएगा। अब कहां पे बना हुआ है, किस ग्रह का सबसे ज्यादा प्रभाव है? भाग्य स्थान का।
शनि का, जो न्याय का देवता है, कर्म के सिद्धांत को मानता है, पहले भी कह चुका हूं, आपके लक को बताता है। इसमें क्या होता है देखिएगा, यदि आप मैन्युफैक्चरिंग में कोई फैक्ट्री डालते हैं या उत्पादन संबंधी बहुत बड़ा काम करते हैं, उत्पादन या धातु संबंधी काम, आपको बहुत बड़ा लाभ होने वाला है। ज्यादातर मामलों में ऐसा व्यक्ति इतना धनवान हो जाता है कि बैठ करके उसकी कुछ पुश्तें उस धन को खा सकती हैं। ऐसा व्यक्ति चाहे महिला हो या पुरुष हो, अकेले खुद के बलबूते पर यह धन और संपदा अपने जीवन काल में जोड़ता है। अब यहां पे बात आती है कि शास्त्र के अनुसार हमें किस हथेली को देखना चाहिए, ठीक है ना। आजकल यूट्यूब में आपने देखा होगा कि कई सारे लोग बताते हैं कि दोनों हाथ को आप किसी भी हाथ को देखो, या कुछ लोग बताते हैं कि महिलाएं जो कार्य कर रही हैं उनके जो है दाहिना हाथ देखना चाहिए, जो घर गृहस्थी संभाल रही हैं उनका बायां हाथ देखना चाहिए, लेफ्ट हैंड देखना चाहिए। ऐसा नहीं है। हमारा जो सामुद्रिक विज्ञान प्रमाण देता है वो कहता है कि जो पुरुष हैं और जिनकी प्रकृति भी पुरुष ही है, ठीक है ना, उनका राइट हैंड देखना शुभ माना गया है और देखना चाहिए। जो महिलाएं हैं, प्रकृति स्वरूपा हैं, लक्ष्मी स्वरूपा हैं, ठीक है ना, माता का अंश जिनके अंदर है, स्वयं अपने आप में देवी है, उनका वाम हस्त देखना शुभ माना जाता है। और इसका प्रमाण देता है, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूं, लिखा हुआ है, अथातः संप्रवक्ष्यामि हस्तरेखा विचारणम दक्षिणे पुरुषम ज्ञेयम वामे वामाकरम शुभम, ठीक है ना। ये स्पष्ट तरीके से प्रमाण दे चुका है। अब यहां पे एक शर्त और आती है। आपने भगवान शिव का अर्धनारीश्वर रूप देखा होगा, उसमें वाम अंग जो है लेफ्ट साइड में मां पार्वती का रूप है और दक्षिण राइट साइड में भगवान शिव का रूप है। एक ही चित्र में एक ही है वो अर्धनारीश्वर रूप में, ठीक है ना। अब क्या होता है कि अगर वाम अंग में कुछ चिन्ह बन रहे हैं, जैसे शादी हो रखी है, निश्चित तौर पे ये इनके जीवन साथी हैं, इनके भी जीवन साथी हैं वो पुरुष, तो ये अगर काम नहीं कर रही होंगी, कार्य क्षेत्र में नहीं है, अपने घर को संभाल रहे हैं, घर की लक्ष्मी है, तो इस योग का फायदा क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा? हंड्रेड परसेंट मिलेगा। किसको मिलेगा? सबसे पहली उम्मीद है इनकी जीवन साथी को मिलेगा।
दूसरा क्या शर्त होती है हस्तरेखा में, ये प्रैक्टिकली रूप से होती है, जो इनसे सबसे ज्यादा जुड़ा हुआ हो, इनके आत्मा के बहुत ज्यादा नजदीक हो। इस हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट कह रहा हूं, तीसरे साल से इस राजयोग राज चिन्ह का फायदा उनको अवश्य होगा। अगर ये काम कर रही होंगी तो इनको होगा, नहीं तो उनको होगा। और क्या है, धन का चिन्ह है और बड़ी कंपनी या फैक्ट्री का चिन्ह है, उत्पादन का चिन्ह है, जो मैंने बताया। अब उसको और प्रबल दे रहा है इनका सूर्य का क्षेत्र। देख रहे हैं आप, सूर्य का मतलब है ग्रहों का राजा, सूर्य का मतलब है विस्तार, फैलाव, ब्रांड वैल्यू और धन, ठीक है ना, चमक और दमक, ठीक है ना। सूर्य जब आता है तो पूरे संसार को जो है रोशनी देता है, ठीक है ना, ये प्राण देता है। अगर सूर्य ना हो तो विटामिन डी खत्म, ठीक है ना। अगर कुछ दिन तक सूर्य ना आए तो इस धरती में प्राण नहीं रहेंगे। आप प्रैक्टिकल रूप में देखिए। अब यहां पे देखिएगा, ध्यान से देखेंगे, एक शानदार मछली का चिन्ह बन रखा है और देखिएगा इस मछली का चिन्ह किसी भी पर्वत पर बना हुआ हो हथेली में सबसे शुभ माना जाता है, सबसे शुभ। ये हथेली की सकारात्मक ऊर्जा को बहुत ज्यादा बढ़ा लेता है और जिस पर्वत पर बैठता है उस पर्वत के गुणों में भारी वृद्धि कर लेता है और व्यक्ति के जीवन में उन गुणों को उतार लेता है, ठीक। लेकिन ये भी कब होगा, जब इसका प्रभाव पड़ेगा तभी इसका प्रभाव पड़ेगा। मानी अभी ये भी बहुत कुछ नहीं दे रहा है, कब देगा, एक ही साथ देगा। और ये बहुत अच्छे लक्षण है एक साथ जो है राजयोग का उदय होना। इसके बारे में बताया गया है, यस्य हस्ते मत्स्य रेखा कर्म सिद्धिश्च जायते धनाढ्यस्तु सो विज्ञेयो बहुपुत्रो न संशयो। ये धन देता है और आपकी ब्रांड वैल्यू को बताता है। अब इसके साथ यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे एक चतुष्कोण भी बना हुआ है और चतुष्कोण के अंदर एक प्लस का चिन्ह भी है। बहुत अच्छी चीज है ये, बहुत अच्छी चीज है। ये मल्टीपल जो है सिटी का व्यक्ति को व्यापारी बनाता है, जो मैंने प्रैक्टिकल रूप में अभी तक देखा है। अब इसके साथ और चीज देखिएगा, यहाँ पे जरा ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे तो इनका जो अंगूठा है इसमें इस प्रकार की जो है रेखाएं आ रही हैं और धीरे-धीरे करियर और धन की रेखा प्रबल अवस्था में आ रही है। ये क्या बता रहा है कि अगर आपने अपने जीवन में जो लक्ष्मी के समान ऊर्जा है उसको जागृत कर लिया, उसके लिए मैं एक आपको जो है एक साधना दे रहा हूँ, जरूर करिएगा प्लीज। आपकी हथेली में सब कुछ है, करके देखिएगा कितना बड़ा लाभ मिलेगा, ये आपने अभी तक सोचा ही नहीं होगा, ठीक है ना। लेकिन तीन वर्षों से पहले इसका लाभ नहीं मिलेगा, ये भी मैं बता लेता हूँ। कहीं कहेंगे हाथ देखा पंडित जी ने बोला और हुआ नहीं। और तीन वर्षों के बाद भी तब होगा जब आपका समर्पण उस कैटेगरी का होगा, ये भी निश्चित है। क्या बता रहा है आपको, इस योग के कारण अचानक जीवन में बहुत बड़ी तरक्की मिलने वाली है। ये अचानक जीवन में बड़ी तरक्की को दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। आप इस योग के प्रबल होने के बाद निर्धन नहीं रहेंगी, गरीब नहीं रहेंगी। लेकिन जब आप बहुत बड़ी सीढ़ियां चढ़ रही होंगी तो कहीं ना कहीं ईगो प्रॉब्लम भी ये देगा, इससे आपको थोड़ा संभल कर चलना होगा। पता क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि आप बहुत ज्यादा धार्मिक भी हो जाएंगी। धर्म कर्म के कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगी। दान और पुण्य से संबंधित चीजों में ये बहुत अच्छा दिखा रहा है। धन के लिए ये योग बहुत अच्छा है। व्यवसाय इत्यादि चीजों को प्रबलता से दिखा रहा है और व्यवसाय में विशेष प्रकार की सफलता को भी ये दिखा रहा है। बाकी आपके समर्पण के ऊपर डिपेंड करेगा। उसके साथ साथ देखेंगे तो आपका अंगूठा भी अच्छा खासा लंबा सुंदर है। शिक्षा और प्यार के मामले में बहुत अच्छी इंसान रहेंगी, आगे चलकर आत्मविश्वास से भरी रहेंगी और जीवन में खूब तरक्की भी करेंगी, इसमें कोई संदेह नहीं दिखाई दे रहा है। तीसरी बात देखेंगे, एक बहुत अच्छी भगवान जो है हनुमान जी की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर जीवन में है। जब जब आपके जीवन में बहुत कठिन समय आया है ना, हनुमान जी ने साक्षात रूप में आपकी मदद की, चाहे किसी न किसी रूप में की होगी, साक्षात मदद की है, इसको आपने अनुभव भी किया है। और आगे चलकर अगर हम देखेंगे जिस तरह इसमें जो है बन रहा है, आपको भूमि से संबंधित बहुत बड़ा लाभ भी होने वाला है। और आपके जीवन का जो सबसे बड़ा, सबसे खुशहाली का समय आ रहा है वो 57 ईयर से आ रहा है। मानी बुढ़ापा आपका वास्तव में बहुत अच्छा गुजरने वाला है। एक चीज और ये बता रहा है कि आगे चलकर आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा और जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर रहेगी, इसको आप अनुभव भी करेंगे।
दूसरी ये लकीर इंगित कर रही है कि आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, बुद्धि बहुत अच्छी है आपकी, सोचने और समझने की ताकत भी आप में विशेष रूप से है और ऐसा भी व्यक्तित्व आपका है कि जीवन काल में एक बार यदि आप कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है, ये भी स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब दो चीजें खराब हैं आपकी हथेली में, जहाँ इतना अच्छा सारी चीजें हैं वहाँ दो चीजें खराब है, इनको सुधारना बहुत जरूरी है। ठीक है, एक तो देखेंगे आपकी मस्तिष्क की रेखा, देख रहे हैं आप, आपकी मस्तिष्क की रेखा यही है मस्तिष्क की रेखा। शनि के बीचों बीच जो शनि ग्रह है, भाग्यस्थान है, उसके बीचों बीच गैप हो रखा है, इसमें टूट रखी है ये, ठीक है ना। और इसका प्रभाव आपके जीवन में कुछ तो 24 या 25वें वर्ष में पड़ गया होगा, क्योंकि ये 24 साल के उम्र के आसपास या तो दुर्घटना देती है या बड़ा कोई शारीरिक कष्ट ऐसे लोगों को इस समय पे होता है। अब यहाँ पे ये है कि अगर नहीं हुआ है तो उसका कारण ये है, यही एक ऐसी चीज है कि मृत्यु के समान कष्ट को भी हर लेता है। हनुमान जी स्वयं जो है कलयुग के राजा हैं और साक्षात है, चिरंजीवी है, ठीक है ना। लेकिन एक चीज का हमेशा ध्यान रखना है, आपको साझेदारी में काम नहीं करना है। साझेदार से कहीं ना कहीं तनाव होगा, धन का नुकसान होगा और कर्ज के लेन देन से भी आपको अपने आप को बचा के चलना है। इन दो चीजों का आपको ख्याल रखना ही रखना है। और तीसरी चीज, आपके अंदर ये एक समस्या दे सकता है कि पहले आप कार्य शुरू कर लेंगे और उसे बीच में ही छोड़ देंगे। प्रारंभ से लेकर के अंत तक एकाग्रचित्त होकर कर्म नहीं करने देगा ये। तो इसके लिए मैं आपको क्या दे रहा हूं, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं। इससे चीजें बहुत अच्छी होंगी। अब सबसे बड़ी चीज जो आपके पूरे परिवार में है और इसको आप लोगों को ठीक करना ही करना है। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये आपकी करियर और धन की रेखा है, ठीक है, टूट टूट कर आगे बढ़ रही है। और जो देवगुरु बृहस्पति हैं आपके, ये शनि की तरफ दृष्टिगोचर कर रहे हैं और हथेली में हल्का जाल भी बना हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। ये बताता है आपके वंश में पितृदोष को, आपके कुटुंब में पितृदोष को।
अब इसके लिए क्या करना है? अगर जो श्राद्ध पक्ष होता है, पितृ पक्ष होता है, आप अपने पितरों के निमित्त अपने कुल पुरोहित से किसी तीर्थ क्षेत्र में जहां पे पितरों को मोक्ष मिलता है, नारायण बलि आपको कराना होगा। पांच ब्राह्मणों को बिठा करके नारायण बलि जरूर कराएं, आपके पितरों को मोक्ष मिलेगा और निश्चित तौर पे जो है तमाम प्रकार की जो समस्याएं हैं वो खत्म हो जाएंगी। और जिस प्रकार का एक दिव्यता वाला आपका परिवार है, एक चमकने वाला, एक ब्रांड वैल्यू रखने वाला आपका परिवार है, उसका निखार देगा। वो उभर कर आएगा, निखर करके आएगा और तमाम प्रकार की चीजों का वैदिक तरीके से जो है आपका प्रभाव पड़ेगा। अब तीन स्थान तो मेरी जानकारी में है, बाकी आप पता कर सकते हैं। एक गया है, वहां पे जो है अगर आप नारायण बलि करनी है, इस बात का ध्यान रखना, वहां पे अगर आप नारायण बलि करते हैं तो आपके पितरों को मोक्ष मिलेगा। दूसरा सबसे अच्छा और बहुत ज्यादा प्रभाव देने वाला एक स्थान है देवताओं की भूमि, जिसको देवभूमि उत्तराखंड कहते हैं, हरिद्वार में नारायण शिला। वहां पे अगर पांच ब्राह्मणों को बुला करके आप बहुत प्रतिष्ठित जानकार हो और मन से कार्य करें, नारायण बलि अगर कर दें तो आपके पितरों को मोक्ष मिलेगा और पितृ की जो आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। और जहां पितरों का आशीर्वाद प्राप्त हो गया वहां कहने की जरूरत नहीं है। तीसरा जो मेरी जानकारी में है उसको भू वैकुंठ कहते हैं, इस धरती का वैकुंठ, जहां भगवान स्वयं ध्यान मुद्रा में है। बद्रीनाथ गढ़वाल मंडल का क्षेत्र है उत्तराखंड का, वहां पे ब्रह्म कपाली है अलकनंदा जी के तट पर। अगर वहां पर जो है आप कर सकें तो आपको बहुत बड़ा पुण्य भी मिलेगा और लाभ भी मिलेगा। लेकिन जो सुगम है और बहुत लाभदायक है वो है हरिद्वार में नारायण शिला। यहाँ पे आप कर भी सकते हैं और स्वयं गंगा जी का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा और पितरों को मोक्ष मिल जाएगा। बाकी करना न करना आपके ऊपर है, करें तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है ना। ज्ञात अज्ञात सभी पितरों का जो है मोक्ष मिल जाएगा उनको। ये दो चीजें आपकी हथेली में खराब दिख रही थी, इसीलिए मैंने जो है अपने नॉलेज के अनुसार आपको बताया है। बाकी बहुत अच्छे अच्छे नॉलेज वाले व्यक्ति हैं, बड़े बड़े ज्योतिषाचार्य हैं, पामिस्ट हैं, आप एक बार उनको भी दिखा सकते हैं कि ये बात वास्तव में है कि नहीं है। और मेरे जो आँखों में दिख रहा है, आपकी हथेली में जो दिख रहा है, वो हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट पितृदोष यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक चीज का आपने और ध्यान रखना है, आप जरा देखेंगे ये आपकी जो है बुध रेखा है जो टूट टूट करके आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और आपका चंद्रमा जो है यहाँ पे अच्छा नहीं है। ढाई वर्षों तक ये थोड़ा सा आपको परेशानी की स्थिति में ला रहा है। जब ये टूट टूट कर आगे बढ़ती है तो स्वास्थ्य के लिए अच्छे संकेत नहीं माने गए हैं। अगर छोटी मोटी शारीरिक या मानसिक परेशानी होती है, खास करके पेट से संबंधित, तो व्यक्ति को अपना डॉक्टर खुद नहीं बनना है, डॉक्टरी सलाह लेना है। अगर व्यक्ति जो है इसमें आलस्य करे या थोड़ा सा जो है चीज़ों को इग्नोर करना शुरू कर ले तो गंभीर बीमारी होने की समस्या आती है, धन के नुकसान होने की संभावना को दिखाता है और फिर घर परिवार में भी कलह को दिखाता है ये, तो इससे बचना चाहिए। और जहां तक चंद्रमा की बात है तो चंद्रमा अभी दो से ढाई महीने तक, क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति भी शनि की ओर दृष्टिगोचर कर रहा है, तो थोड़ा सा चिंतातुर स्वभाव रख सकता है, मन को गड़बड़ रख सकता है, मानसिक परेशानी से ग्रसित कर सकता है। कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता आ सकती है, या ऐसा भी हो सकता है कि बात-बात पर आंख से आंसू बह जाएं, या इमोशनली ये बहुत ज़्यादा आपको परेशान कर सकता है। चंद्रमा संतुलित अवस्था में नहीं है तो मन को भी ये एकाग्रता की भंग करता है, मन की एकाग्रता को, मनी मन उचाट हो सकता है, मन भावुक हो सकता है, मन जो है मन की एकाग्रता भंग हो सकती है, ठीक है ना, मन खराब सा रह सकता है। और जब मन खराब रहता है ना बहुत ज़्यादा, तो हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ना वो भी दिक्कत देने बैठ जाता है, पेट की दिक्कतें आती हैं। माँ को लेके या तो चिंताएं रहती हैं, या व्यक्ति माँ से दूर रहता है ऐसे में, या माँ के साथ मतभेदता आती है। और ये बहुत ज़्यादा अगर असंतुलित हो जाए, अभी तो उतना नहीं हुआ, तो नींद आने में भी ये दिक्कतों को देता है। इसका मैं इलाज दूंगा आपको, जरूर करेगा, छोटी सी क्रिया है, बहुत अच्छा और प्रैक्टिकल लाभ आपको मिलेगा, ठीक है ना। ये चीजें आप जरूर कर लें। देखिएगा, चंद्रमा मन का कारक है, तो मन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। और वैसे देखा जाए चंद्रमा बहुत ज़्यादा खराब होने बैठ जाए तो व्यक्ति बेवजह के समाज के नज़रों में विलन बन जाता है, ठीक है ना। चंद्रमा तन मन धन तीनों का कारक है। तन भी खराब रहता है, मन भी खराब रहता है और धन की रिजल्ट भी ठीक नहीं आते हैं। तो चंद्रमा का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये आपकी हथेली में कुछ चीजें थी। अब एक चीज और देखेंगे, आपका केतु बहुत अच्छा है। अगर आप देखेंगे तीन से चार रेखाएँ इसमें हैं। ये एक तो लंबी उम्र को दिखाता है, दूसरा ये सम्राट योग बनाता है। या तो ऐसे लोग बहुत बड़े अधिकारी रहते हैं और मैंने प्रैक्टिकली रूप में देखे हैं, या तो बहुत बड़े बिजनेसमैन रहते हैं जिनकी ब्रांड वैल्यू इतनी बड़ी रहती है कि हर कोई उनका एनालिसिस नहीं कर पाता है। ये आपकी और ये पूर्व जन्म के पुण्य कर्मों के कारण होता है और यही आपकी हथेली में है। बहुत अच्छा है, शानदार है, ये कहने योग्य बातें नहीं है, बहुत बड़ी चीज है। धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति भी समर्पण की भावना रहेगी। कामयाबी तो मिलेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी। हो सकता है कई बार दौड़ा धूपी का काम भी करना पड़ेगा। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में कहीं ना कहीं जो है विस्तार पाने की इच्छा भी रहेगी। यहाँ पे बृहस्पति की उंगली बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी, ये और भी अच्छी है। ऐसा व्यक्ति विनम्र होता है, डाउन टू अर्थ जिसको कहते हैं, लेकिन सत्ता को संभालने और दूसरों को नियंत्रित करने में काफी माहिर होते हैं ऐसे लोग। ऐसे जातक कार्य कुशल होते हैं, व्यवहारिक होते हैं, लेकिन स्वाभिमानी होते हैं। ऐसे लोगों के लक्ष्य हमेशा बहुत ऊँचे होते हैं और बृहस्पति के बड़े गुण इनके अंदर माने गए हैं। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो धन कमाने की ललक भी रहेगी, लेकिन धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी जरूर रहेगी। इस कमी को पूरा करने के लिए यहाँ तक अगर नाखून बढ़ा ले तो बहुत अच्छा लाभ आपको होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। ये बहुत अच्छी चीज है। देवगुरु बृहस्पति से प्रभावित है। आगे चलकर चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी कोई काम करें, समाज में एक अच्छा जीवन आप जिएँगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये आपकी जो है जीवन रेखा है। अगर आप देखेंगे तो अंत में दो भागों में विभक्त है और पूंछ सा तीन चार भाग है। जन्म स्थान से दूर ऐसे लोग उन्नति करते हैं, जन्म स्थान में रहकर उस प्रकार की कामयाबी हासिल नहीं करते हैं।
दूसरी बात, इनको जीवन में यात्राओं का बहुत अच्छा लाभ मिलता है, जिससे मन प्रसन्न रहता है और जीवन में खुशनुमा माहौल बना रहता है, ठीक है ना। लेकिन इनका प्रारंभिक दौर थोड़ा सा जो है संघर्ष से युक्त भी रहता है। कार्य के प्रति भी जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं। शुक्र बहुत अच्छी स्थिति में है, देखिएगा इसको कला है, सौंदर्य है और सुंदरता का ग्रह माना गया है। एक सुखद जीवन जीने के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना बहुत जरूरी होता है। ये बहुत अच्छी बात है कि आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। निश्चित ही ये आपको भी तेजस्वी बना रहा है। आपकी पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी रहेगी, चेहरा मेहरा भी बहुत अच्छा रहेगा और सुंदरता और आकर्षण आपके अंदर रहेगा। हर परिस्थिति को झेलने की ताकत भी देता हुआ दिखाई दे रहा है। दोनों मंगल बहुत अच्छे हैं आपके, तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। थोड़ा सा आप पितृदोष का उपाय जरूर करें तो बृहस्पति के बहुत अच्छे लाभ आपको प्राप्त होंगे। इस पे ध्यान दीजिएगा क्योंकि आपका भाग्य बहुत अच्छा है, सौभाग्य आने वाला है, इस बात का आप ध्यान रखें। सूर्य भी आपका बहुत अच्छा है, फिर भी मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, निरंतर करें तो लाभ होगा। आपका बुध वाणी का ग्रह, व्यापार का ग्रह और त्वचा का मालिक भी बहुत अच्छा है। आपका चंद्रमा थोड़ा खराब है, इसके बारे में मैंने बता दिया है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।